Guys, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in my channel online classes by Nidhi Bhatnagar. So आज की वीडियो में हम क्या करेंगे? आज हम करेंगे my big book of social studies से, जो कि Class 5 की एसएसटी की बुक है, रत्ना सागर का है एडिशन, चैप्टर नंबर 16 के नोट्स। ठीक है, चैप्टर हमारा इंडिया विंस freedom, चैप्टर मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया है। चैप्टर पढ़ाने का रिविजन जो होता है हमारा फेस टू फेस वाला, वो भी ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। अब है नोट्स की टर्न, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आ रहा है, write the names of some moderate leaders of Indian National Congress. तो भाई जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी उसके कुछ उदारवादी नेता थे, ठीक है। मॉडरेट लीडर्स कौन से होते हैं? उदारवादी नेता। वो कौन से थे जब बिल्कुल स्टार्टिंग में बनी थी? तो दादा भाई नौरोजी थे, गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, R C Dutt, M G Ranade, Madan Mohan Malaviya and etcetera. आप इनमें से आपकी बुक में सिर्फ दो दे रखे हैं, दादा भाई नौरोजी एंड गोपाल कृष्ण गोखले। बाकी के दो तीन मैंने आप लोगों के लिए गूगल से निकाले हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question. Moderate leaders of India were active between, मतलब ये जो मॉडरेट लीडर्स थे ना, ये कब से कब तक रहे, समझ लो एक तरीके से एक्टिव कब से कब तक थे, इनका काम कब से कब तक हुआ था उस समय, क्योंकि इनके बाद अलग अलग टाइप के लीडर्स आए थे। जो मॉडरेट लीडर्स का टाइम था वो था 1885 से लेकर 1907 तक ये लोग काफ़ी एक्टिव रहे थे। अब इसके बाद आता है moderate leaders believed in dash with the British government to bring about reforms. So जो मॉडरेट लीडर्स थे हमारे, जो उदारवादी नेता थे सबसे पहले, उनका क्या विश्वास था, वो कैसी चीज़ों में विश्वास करते थे? वो करते थे प्लीडिंग में विश्वास, यानी कि प्रार्थना जिसे बोल सकते हो, याचना, प्रार्थना ब्रिटिश गवर्नमेंट से, ठीक है। तो बड़े प्यार से, मतलब हर चीज़ उनको रख-, लगती थी, वो ऐसा कुछ मार धाड़ वगैरह ऐसी चीज़ों में विश्वास नहीं करते थे। तो वो मॉडरेट थे एक्चुअली, उनके विचार ज़रा उच्च रहे होंगे और वो शांतिपूर्वक अपने काम करवाते थे। Moderate leaders were also known as, moderate leaders को हम और क्या कहते हैं, अर्ली नेशनलिस्ट्स भी बोला जाता है उनको, राइट। अब आ जाइए next question, who were radicals. तो मॉडरेट्स के बाद देखो रेडिकल्स आए थे, सबको पता है, जब मैंने चैप्टर पढ़ाया था मैंने बताया ही था कि मॉडरेट लीडर्स से तो भाई हमारा काम चल नहीं रहा था, हमारे ऊपर अत्याचार हो रहे थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। सो इसके बाद कौन आया था, रेडिकल्स आए थे। अब रेडिकल्स क्या होते हैं, देखो after moderate a new group grew with the Congress, they were called radicals. तो जो बाद में इनके मॉडरेट्स के बाद एक नया ग्रुप आया, वो आया रेडिकल्स, ठीक है। नेक्स्ट देखो, how are the moderate different from radicals. अब देखो मॉडरेट लीडर्स थे, उसके बाद रेडिकल्स आए, तो दोनों में अंतर क्या रहा, मतलब क्या डिफरेंस था दोनों में। सो मॉडरेट बिलीव करते थे इन प्लीडिंग, अभी हमने बात करी जो मॉडरेट लीडर्स थे ना, वो तो बिलीव करते थे प्लीडिंग में, याचना वगैरह में, ठीक है, ब्रिटिश गवर्नमेंट से। तो ब्रिंग, uh, अबाउट रिफॉर्म्स, रिफॉर्म्स लाने के लिए वो उनसे रिक्वेस्ट वगैरह करते थे। But radicals wanted to oppose the British strongly, लेकिन रेडिकल्स जो थे वो इन्हें स्ट्रांगली अपोज करते थे, इनका पूरा खुला विरोध करते थे। And they were in favour of strikes and boycotts. तो रेडिकल्स जो थे वो स्ट्राइक में बिलीव करते थे प्लस बाइकॉट में। स्ट्राइक क्या होता है, जैसे काम बंद कर दो, काम मत करो, ठीक है, स्ट्राइक कर दो। जैसे इनकी फैक्ट्रीज वगैरह में हमारे हिंदुस्तानी वगैरह काम करते होंगे तो बोलते थे स्ट्राइक कर दो, काम ही मत करो। और बाइकॉट मतलब इनकी बनाई हुई हर चीज़ को नो, कोई चीज़ इनकी यूज़ ही मत करो, ठीक है? अब write the names of some radicals कुछ रेडिकल्स लीडर्स के नाम बताइए तो आपकी बुक में जो दे रखे हैं वही मैंने लिखे हैं। लाल बाल पाल, ठीक है? लाल बाल पाल की फुल फॉर्म क्या है? लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, ये जो थे काफ़ी पॉपुलर लीडर्स थे रेडिकल ग्रुप के, ठीक है? Next why did the British decided to partition Bengal अब ये देखो, ब्रिटिश ने बंगाल को पार्टीशन के लिए मतलब क्यों डिसाइड किया कि बंगाल का पार्टीशन किया जाए? ठीक है, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ऐसा क्यों डिसाइड किया? In 1905 the British decided to partition Bengal. This partition was an attempt, ये एक प्रयास था, ये एक कोशिश थी टू प्रिवेंट, बचाने के लिए किससे? Hindu and Muslim from uniting against the British, जिससे कि हिंदू और मुस्लिम अंग्रेज़ों के खिलाफ एक ना हो पाए। हिंदू और मुस्लिम एक हो जाते अगर अंग्रेज़ों के खिलाफ तो ब्रिटिश गवर्नमेंट का तो समापन हो जाता। तो इन्होंने क्या किया, हिंदू और मुस्लिम को तोड़ने के लिए बंगाल का विभाजन कर दिया था, ठीक है। तो मतलब एक तरफ हिंदू आ गए, एक तरफ मुस्लिम आ गए, इस तरीके से विभाजन किया गया। पीपल लाइक्ड द पार्टीशन. अच्छा, इसमें एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है ये डेट, ठीक है, ये बिल्कुल पूछी जाएगी आपसे। बंगाल का पार्टीशन कब हुआ था? 1905 में हुआ था और 1911 में वापस बंगाल को जो पार्ट इन्होंने अलग किया था उसे मिला दिया गया था, ठीक है। तो चलो इसके बारे में आगे पढ़ेंगे हम। पीपल लाइक्ड द पार्टीशन और अपोज्ड द पार्टीशन. भाई उस समय लोगों ने जो पार्टीशन हुआ उसको पसंद किया या उसका विरोध किया? ऑब्वियसली स्ट्रांगली अपोज किया था उसको। People strongly opposed the partition, ठीक है, बिल्कुल विरोध में थे लोग उसके, कि सबको समझ में आ रहा था भाई कि ये हिंदू मुस्लिम को लड़वाने की साजिश है। However the British force to reunite Bengal in 1911। 1911 में रीयूनाइट किया गया बंगाल, लेकिन कैसे कैसे उन पर इतना ज़्यादा फोर्स्ड हो गए वो ब्रिटिश जो थे कि उन्हें रीयूनाइट करना पड़ा। भाई ब्रिटिश जो थे वो काफ़ी पावरफुल थे, सबको पता है, लेकिन फिर भी इनकी पावर के ऊपर ऐसी क्या चीज़ ऐसी हावी हो गई कि इनको वापस उससे रीयूनाइट करना पड़ा। So after the partition of Bengal the Congress launch the Swadeshi and boycott movement. अब इन्होंने क्या किया, सबसे पहले ब्रिटिश ने क्या किया था, हमारा पार्टीशन किया बंगाल का, तो जो कांग्रेस थी वो भी चुप नहीं बैठने वाली थी, उसने क्या किया, स्वदेशी और बाइकॉट मूवमेंट स्टार्ट कर दिया, लॉन्च कर देना, एक तरीके से स्टार्ट कर देना। स्वदेशी का मतलब है अपने देश का सामान, ठीक है, लो, और बाइकॉट का मतलब होता है इनका सामान मत लो, अंग्रेज़ों से सामान मत लो। ये तो व्यापारी थे, आप इनका सामान नहीं खरीदोगे, खुद भाग जाएंगे एक टाइम के बाद। सो एज अ रिजल्ट क्या हुआ, the British were forced to reunite Bengal in 1911। अब ये इतने परेशान हो गए स्वदेशी एंड बाइकॉट मूवमेंट से कि उन्हें 1911 में बंगाल को वापस ही हमारे देश में मिलाना पड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the meaning of Swadeshi. जैसा कि मैंने आपको बताया था अभी, स्वदेशी का मतलब क्या होता है, Swadeshi means of one's own country, ठीक है। ये सब टाइप करने के लिए भी आ रहे हैं आजकल, तो ज़रा अच्छे से याद कीजिएगा, ऑफ वंस ओन कंट्री, अपने ही देश का, राइट।
What was the aim of Swadeshi and boycott movement? तो क्या इनका एम था स्वदेशी एंड बाइकॉट मूवमेंट से, क्या इनका लक्ष्य था? एम क्या होता है, पर्पस क्या था, लक्ष्य क्या था, क्यों किया इन्होंने Swadeshi and boycott movement? The movement aimed to popularise the use of goods made in India. तो इसका मतलब ये था कि इस मूवमेंट का एम ये था कि पॉपुलर हो जाएं हमारे गुड्स माने सामान जो बने हो मेड इन इंडिया, यानी भारत में बने हुए सामान को पॉपुलर करना ही स्वदेशी का मेन एम था। और people were asked to boycott all the foreign made goods. और स्वदेशी एंड बाइकॉट मूवमेंट में लोगों से क्या कहा गया, अपना सामान खरीदो और इनके सामान का बाइकॉट कर दो, boycott all foreign made goods. तो जो भी चीज़ें फॉरेन में बनी हैं उन सब चीज़ों को आपको नहीं यूज़ करो, right. The government tried to dash the Swadeshi and boycott movement. तो गवर्नमेंट ने क्या कोशिश करी इस मूवमेंट को सरप्रेस करने की, इस मूवमेंट को दबाने की पूरी कोशिश की थी। व्हाट डिड रेवोल्यूशनरीज बिलीव्ड? तो इनका विश्वास क्या था, रेवोल्यूशनरीज किस चीज़ में विश्वास करते थे? तो जो रेवोल्यूशनरीज थे, क्रांतिकारी थे, they believed that the British could be driven out of India only through force. कि अगर हमें ब्रिटिश को यहाँ से भगाना है ना तो कैसे केवल भाग सकते थे, केवल थ्रू फोर्स, माने कि बस फोर्स से। जैसे ये जो थे लीडर्स, ये वाले जो रेवोल्यूशनरी लीडर्स थे, ये तो बम फेंकने में, मारने काटने में, किसी चीज़ में भी विश्वास करते थे। बस इनका एम ये था कि ब्रिटिश को यहाँ से भगाओ। तो ये फोर्स में ज़्यादा विश्वास करते थे, प्लीडिंग वगैरह में विश्वास नहीं करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, write the names of some early revolutionaries. जो अर्ली रेवोल्यूशनरी थे वो कौन कौन थे? वो थे अजीत सिंह, अरबिंदो घोष, खुदीराम बोस एंड वीर सावरकर। ये थे अर्ली, अर्ली मतलब जो स्टार्टिंग में रेवोल्यूशनरी लीडर्स आए होंगे। When did Gandhi ji return to India from South Africa? तो गांधी जी जो थे वो साउथ अफ्रीका से कब लौटे थे? वो लौटे थे 1915 में, ठीक है, 1915 में। बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर से डेट्स, तो डेट से रिलेटेड क्वेश्चंस तो पक्का आएंगे आपके, अच्छे से लिख लीजिएगा कहीं डेट्स और सारी डेट्स याद कीजिएगा। In South Africa Gandhi ji fought against the dash of the white rulers. अब साउथ अफ्रीका में भी गांधी जी लड़े थे, लड़े थे मतलब ऐसे नहीं हाथ से युद्ध लड़ रहे थे, ठीक है, मतलब उन्होंने विरोध किया था कि इस चीज़ का। वाइट रूलर्स ने ऐसा क्या किया था, वहाँ चल रही थी रेसिस्ट पॉलिसीज़, जातिवाद, एक तरीके से जाति को लेकर लोगों से भेदभाव किया जाता था। जो वाइट रूलर्स का मतलब होता है जो गोरे थे हमारे उस समय के रूलर साउथ अफ्रीका के, तो वो काले लोगों के साथ जातिवाद वगैरह करते होंगे। तो उन रेसिस्ट पॉलिसीज़ जिनको उन्होंने गांधी जी ने काफ़ी उनके खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। उसके बाद ये भारत आए थे और फिर देखा कि हमारे देश की स्थिति भी बहुत ही डामाडोल है। What was the method of fighting of Gandhi ji? तो गांधी जी के मेथड क्या थे, वो किस मेथड से अपनी लड़ाई लड़ते थे? तो his method of fighting is known as satyagraha. So Gandhi ji के मेथड थे लड़ने वाले, वो थे सत्याग्रह। इनके मेथड को बोला जाता है सत्याग्रह। और सत्याग्रह दो प्रिंसिपल पर बेस्ड है, ठीक है। It was based on two principles. कौन कौन से? एक तो सच्चाई, ट्रुथ, और दूसरा नॉन वायलेंस माने अहिंसा, यानी कि हिंसा ना करना।
किसी को मारना नहीं, हिंसा मतलब किसी को नहीं मारना वरना। Why did Gandhi ji decide to lead the nation? अब गांधी जी ने ऐसा क्या हुआ उस समय कि गांधी जी ने डिसाइड किया कि ठीक है मैं लीडर बनूँगा एक तरीके से। After returning to India Gandhi ji travelled across the country. जब गांधी जी साउथ अफ्रीका से वापस आए थे तो उन्होंने ट्रैवल किया था पूरा कंट्री में हमारे, ठीक है, जगह जगह ट्रैवल किया। He was shocked by the poverty, और वो बिल्कुल चौंक गए देखकर कि हमारे देश में तो पावर्टी यानी बहुत ज़्यादा गरीबी है। He decided to fight not only the British but also the prevailing social and religious practices. तब उन्होंने जब देखा इतना सब कुछ, तब उन्होंने डिसाइड किया कि मैं केवल ब्रिटिश से ही नहीं फाइट करूँगा, मैं क्या करूँगा, प्रिवेलिंग जो उस समय की सोशल और रिलीजियस, सामाजिक और धार्मिक जो प्रैक्टिसेस चल रही थी, ठीक है, स्पेशली उन्हें कास्ट सिस्टम से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, तो कहा कि मैं सबके खिलाफ लड़ूँगा, ठीक है। अब he asked people not to obey the unjust law of the government. उन्होंने लोगों से कहा कि भाई ब्रिटिश गवर्नमेंट जो भी अन्याय वाले लॉ बना रही है, हमारे ऊपर गलत लॉ बना रही है, जो हम पर लॉ थोपे जा रहे हैं एक तरीके से, उसको आप ओबे मत कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, who said there is no god higher than truth. इस तरह के स्लोगन्स भी आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ये किसने कहा था? महात्मा गांधी ने कहा था कि सच से बड़ा कोई भगवान नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, write a short note on Jallianwala Bagh massacre. अब यहाँ पर देखिए जलियांवाला बाग एक हत्याकांड जो हुआ था उसके बारे में शॉर्ट नोट है, तो पूरा सभी कुछ इंपॉर्टेंट था, इसलिए मुझे पूरा पैराग्राफ इसमें लिखना पड़ा। ऑन थर्टीन अप्रैल 1990, तेरह अप्रैल 1919 को एक public meeting was held at Jallianwala Bagh in Amritsar. एक पब्लिक मीटिंग बुलाई गई, लोगों को बुलाया गया, कहाँ पर? जलियांवाला बाग में। ये जगह कहाँ पर है? अमृतसर में। जनरल डायर ने क्या किया, केम हियर, वो वहाँ आया एंड ऑर्डर्ड, माने ऑर्डर दिया his soldier, अपने सिपाहियों को to fire at the crowd, कि आप गोलियाँ चला दीजिए इस पूरी भीड़ पर। अब क्या हुआ, hundreds of people were killed, इसमें हंड्रेड्स ऑफ पीपल जो थे वो मारे गए, ठीक है, and thousands of injured, thousands were injured, और हज़ारों लोग जो थे वो इंजर्ड हो गए। द कंट्री वॉज शॉक्ड, लोग बिल्कुल शॉक्ड रह गए बाय दिस इंसिडेंट, इस इंसिडेंट के द्वारा। All national leaders protested strongly against this cruel act. जितने भी हमारे नेशनल लीडर्स थे उन्होंने इसका पुरजोर विरोध किया। इतना क्रूअल एक्ट था कि लोगों को, भाई जिंदा लोगों को ऐसे आप गोलियों से भून रहे हो, तो बहुत ज़्यादा ही क्रूअल था ये एक्ट। तो खैर अब आ जाइए, when did Gandhi ji launch the non cooperation movement. अब 1919 के बाद जब यह हत्याकांड हुआ था, जो हमने पीछे पढ़ा भी है ना, तब गांधी जी ने क्या किया, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलाया कि इन्हें कॉपरेट ही मत करो, इनका सामान मत खरीदो, इनको हर तरीके से बिल्कुल कॉपरेशन इनका बंद कर दो। तो कब चला था? 1920 में। अब आ जाइए नेक्स्ट बात पे, why did Gandhi ji withdraw the non cooperation movement. देखो गांधी जी ने 1919 के बाद एक नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलाया, ये हमने पढ़ लिया, ठीक है, लेकिन इन्होंने इसे वापस ले लिया था। ऐसा क्या हो गया था कि गांधी जी को ये मूवमेंट वापस लेना पड़ा?
चीज़ें ध्यान से समझना, एमसीक्यू भी आ रहे होंगे तो भी आप लोगों को बहुत आसान हो जाएगा सब कुछ करना। Gandhi ji launch non cooperation movement in 1920। हमें पता है कि अभी हमने पढ़ा कि भाई 1920 में इन्होंने लॉन्च किया। He asked people to disobey law peacefully. इन्होंने ये कहा गांधी जी ने लोगों से कि भाई जो भी कानून है ना ब्रिटिश लॉ जो बना रही है तो इसको ना आप ठीक है पीसफुली शांति से जो है डिसोबे कर दो, ठीक है, मत मानो। चलो अब क्या हुआ, बटन चोरा चोरी, ये जगह कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश में। सम पीपल, कुछ लोगों ने क्या किया, सेट फायर, आग लगा दी to the police station, police station में आग लगा दी। And twenty two police man died, जिसमें कि 22 पुलिस मैन समझो कि जिंदा जल गए एक तरीके से, भाई आग लगाई होगी तो जिंदा ही तो जल गए होंगे। अब Gandhi ji was against violence, Gandhi ji को बहुत गुस्सा आया, वो तो बोले कि मैं तो बिल्कुल अहिंसावादी हूँ, अगर तुम लोग मेरी बात ही नहीं सुन रहे हो। तो उन्होंने फिर फाइनली क्या किया, उन्होंने गुस्से में विड्रॉ कर लिया था अपना ये मूवमेंट इमीडिएटली, तुरंत ये मूवमेंट नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वापस ले लिया गया। आप सबसे पहले बात समझो कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट कब हुआ था, जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, और वापस कब लिया गया, जब चोरा चोरी कांड हुआ, ठीक है ना। जलियांवाला बाग हत्याकांड में जनरल डायर ने गोलियां चलवाई थी, तो गांधी जी को गुस्सा आया और उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलाया। लेकिन हमारे हिंदुस्तानियों ने भी जब ऐसा ही किया, एक तरीके से यही तो हुआ, हिंदुस्तानियों ने 22 पुलिस वालों को मार दिया। तो गांधी जी को ये लगा कि भाई वो तो अहिंसावादी थे ना, कि बिल्कुल गलत हुआ है ये, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने गुस्से में अपना ही नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वापस ले लिया। बहुत ही ध्यान रखिएगा कि कौन सा मूवमेंट कब आया था, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, write the names of some leaders who actively participated in non cooperation movement. कुछ लीडर्स के नाम बताइए जिन्होंने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में गांधी जी के साथ, ठीक है। Leaders such as Rajendra Prasad, Sardar Vallabh Bhai Patel, Sarojini Naidu, C Rajagopalachari, Maulana Azad, Chittaranjan Das, Motilal Nehru, Jalia sorry Jawaharlal Nehru, ये सबने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में गांधी जी के साथ, ठीक है। Why did government appoint a Simon Commission? अब देखो एक साइमन कमीशन आया, अब ये साइमन कमीशन क्यों अपॉइंट किया गया था? The law and order situation of the in the country was getting out of control. अब क्या हुआ भाई, देखो उधर मैं बता रही हूँ आपको, जब मैंने चैप्टर पढ़ाया था मैंने तब भी बताया था, उधर देखो जनरल डायर ने हमारे लोग मार दिए, चोरा चोरी कांड में हमने उनके लोग मार दिए। कहाँ है लॉ एंड ऑर्डर? कोई कोई किसी की सुन ही नहीं रहा, जिसका मन चाह रहा है वो किसी को कोई भी मारे जा रहा है। ब्रिटिश हमें मार रहे हैं, हम ब्रिटिश लोगों को मार रहे हैं। तो यहाँ से सब क्या हुआ, सारा लॉ एंड ऑर्डर जो था वो बहुत ज़्यादा ही आउट ऑफ कंट्रोल हो गया। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, साइमन कमीशन बुलाया। फिर अब the law and order situation in the country was getting out of control, so the government decided to make some changes and appoint किया साइमन कमीशन को। When did Simon Commission came into India? Simon Commission Bharat में कब आया था? It came to India in 1928। 1928 में साइमन कमीशन जो है वो भारत आया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, why did Congress decide to boycott it? अब साइमन कमीशन को भी जो हमारी कांग्रेस है उसने बाइकआउट कर दिया कि नहीं, हम नहीं मानने वाले इनकी कोई भी बात। So as there was no Indian member in it, क्योंकि उसके अंदर कोई इंडियन मेंबर ही नहीं था, तो कांग्रेस ने कहा यार ये क्या बात होती है, मतलब हमारे भारत में ही हमारा ही कोई मेंबर नहीं है साइमन कमीशन में। उन्होंने कहा ठीक है भाई हम मानेंगे नहीं, कुछ भी कह लो जी। सो उन्होंने बाइकआउट कर दिया। अब write the names of the leaders who became active after Simon Commission. अभी साइमन कमीशन के बाद भी एक और ग्रुप आया, कुछ लीडर्स का, उनके नाम बताओ, ठीक है। तो वो कौन कौन से थे? राजगुरु आए, भगत सिंह आए, सुखदेव आए और चंद्रशेखर आज़ाद आए एंड भुक्तेश्वर दत्त आए, नहीं बटुकेश्वर दत्त आए। ये बड़े एक्टिव थे उस समय जब साइमन कमीशन के बाद ना जो आज़ादी के लिए लड़ रहे थे वो लोग थे ये। When did Congress demand Purna Swaraj? अब कांग्रेस नहीं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है। पूर्ण स्वराज की कब डिमांड की गई थी कि भैया हमारा देश छोड़ दो और जाओ यहाँ से, अब हमें ऐसा नहीं है। पहले तो कांग्रेस ही कहती थी कि हमें गवर्नमेंट में हिस्सेदारी दे दो थोड़ी बहुत, ठीक है, ऑफिसेज में हमारे लोग भी बैठे हैं, जो देश के लिए आ, कोई भी निर्णय लेना है तो हमारे लोग भी बैठे। लेकिन एक टाइम ऐसा आ गया 1929 में जब कांग्रेस ने डिमांड कर दी पूर्ण स्वराज, हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, ठीक है, please leave the country, go away, यही वाली सिचुएशन थी। अब when did civil disobedience movement begin? अब ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो आया ये कब स्टार्ट हुआ? Civil disobedience movement begin in early 1930। तो उन्नीस सौ तीस के स्टार्टिंग में ही ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो था वो स्टार्ट हो गया। और इसके लीडर कौन थे हमारे भाई? Under the leadership of Gandhi ji. तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी गांधी जी ने चलाया था। Civil disobedience movement begin with the dash, तो किस चीज़ से स्टार्ट किया था गांधी जी ने? डांडी मार्च थे, ठीक है। तो इन्होंने डांडी मार्च निकाला था पूरा, अपने फॉलोअर्स के साथ गए थे। तो ये देखो ये आगे भी बता रखा है। What was salt satyagraha? अब ये सॉल्ट सत्याग्रह क्या है? The salt Satyagraha was a huge civil disobedience movement. इनको एक्चुअली जो भी एक लॉ बना रहे हैं उसको डिसोबीडियंस मतलब एक तरीके से ना मानना, इनिशिएट किया था इससे महात्मा गांधी ने against the salt tax impose जो लागू किया जा रहा था by the British government in India. भैया क्या होता था, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी ना वो हम पर बहुत ज़्यादा सॉल्ट नमक वाला टैक्स लगा रही थी, ठीक है, इम्पोज माने लागू करना। तो गांधी जी ने क्या किया, बेटा चलो लोगों को अपने साथ लिया और नमक बनाया और बिल्कुल इस लॉ को नहीं माना, ठीक है। अब how did Gandhi ji break the salt law, देखो आगे ना यहाँ पर देखो Gandhi ji and his followers ने वॉक किया फ्रॉम साबरमती आश्रम से जो कि अहमदाबाद में है टू डांडी जो कि सूरत के पास है। डांडी माँ यात्रा निकाली थी ना, यही था। Along the coast of Gujarat, Gujarat के ऐसे समुद्र किनारे के किनारे किनारे वो चलते गए सबके सब लोग। ये गांधी जी ने वहाँ सॉल्ट बनाया और ये जो सॉल्ट लॉ था इसकी धज्जियाँ उड़ गई, तोड़ दिया इसे, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट देखो, who started quit India movement, Bharat छोड़ो आंदोलन किसने चलाया था? ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छी आपके बुक में दे रखी हैं और बड़ी इंपॉर्टेंट है आगे तक की क्लासेस के लिए भी। सो, गांधी जी ने स्टार्ट किया था क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में, अगस्त 1942 में, ठीक है।
Who asked the people do or die and why किसने कहा लोगों से भाई करो या मरो? ये कहा था हमारे गांधी जी ने। ठीक है, और क्यों कहा था? तो Gandhi ji asked the people to do and die किस लिए अटैम्प्ट था उनका to throw the British out of the country भाई अपने अटैम्प्ट में कहा था कि भाई उनकी कोशिश थी कि ब्रिटिश को वो देश से बाहर निकाल दे, इसीलिए वो लोगों से कह रहे थे करो या मरो। Write the full form of I N A I N A की फुल फॉर्म क्या होती है? इंडियन नेशनल आर्मी ठीक है? Next who was the leader of I N A अब I N A का लीडर कौन थे? सुभाष चंद्र बोस थे। He was the leader of I N A right Indian National Army ये बिल्कुल शॉर्ट फॉर्म से फुल फॉर्म आ सकती है लिखने के लिए। राइट right, नहीं what is the other name of I N A Azad Hind Fauj. Azad Hind Fauj भी कहा जाता था इंडियन नेशनल आर्मी को ठीक है? नेक्स्ट देखिए भाई who gave us the slogan Jai Hind ये भी इंपॉर्टेंट है तो जय हिंद का स्लोगन किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था राइट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए when did India became free Bharat जो था वो कब आज़ाद हुआ था? पंद्रह अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन में भारत जो था वो आज़ाद हुआ था। When was the second world war ended अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो थी वो कब समाप्त हुई थी? ये हुई थी 1945 में। इसी से परेशान हो गए थे बिल्कुल जो ब्रिटिश थे ना, अब इतनी बड़ी वॉर, वर्ल्ड वॉर, ये सब सब कुछ हो गया था। फिर 1947 में इन्होंने हार के भैया परेशान थे, उधर वॉर से परेशान है, इधर हम लगे पड़े हैं इन्हें धक्का मारने में। 1947 में they decided and they left, वो चले गए थे देश छोड़ के, लेकिन बहुत बड़ा कांड करके गए, हिंदुस्तान पाकिस्तान को अलग कर गए। Who was the first prime minister of India? तो Jawaharlal Nehru was the first prime minister of India. Next question is who was the first president of India? तो doctor Rajendra Prasad was the first president of India. What is the meaning of boycott? अब चैप्टर में आपका आया है बायकॉट, तो बायकॉट का मतलब क्या होता है? बायकॉट ये सब लिखने के लिए आ सकते हैं, ठीक है। बायकॉट मीन्स होता है रिफ्यूज़ टू बाय विद, चीज़ें खरीदना बंद करना। और यहाँ किस से मतलब है रिफ्यूज़ किस चीज़ को बाय करना है? गुड्स मेड इन इंग्लैंड। तो इस चैप्टर में बायकॉट का मतलब होता है जो भी चीज़ें इंग्लैंड में बनी हो उन्हें बायकॉट कर दो, मतलब उन्हें मत खरीदो, रिफ्यूज़ कर दो, मना कर दो। हु आर रेवोल्यूशनरीज? कौन होते थे revolutionaries? People who believed in using force to bring out a change. भाई वो लोग जो कि फोर्स को यूज़ करना जो था वो उसमें विश्वास करते थे। बोला ऐसे प्यार व्यार से तो तुम जाओगे नहीं, ब्रिटिश लोगों ने लोग बम बम फेंक देते थे, मार देते थे, पीट देते थे, गोली मार देते थे, बहुत कुछ किया इन लोगों ने, ठीक है। और यही थे वो। नेक्स्ट वही फोर्स मतलब यूज़ करते थे। नेक्स्ट देखिए, what do you understand by racist policy? अब रेसिस्ट पॉलिसी मतलब क्या था? जातिवाद, ठीक है। अनफेयर ट्रीटमेंट, बहुत ही ज़्यादा गलत ट्रीटमेंट किसके लिए? Of a particular group of race, एक पर्टिकुलर जाति के लोगों के साथ, ठीक है, इज़ कॉल्ड रेसिस्ट पॉलिसीज, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट्स अब हम पढ़ लेते हैं इस चैप्टर की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट आपकी बुक में भी दी हुई है, ये पीछे एक तो वो भी मैंने सॉल्व करा दिया। देखो पार्टीशन ऑफ बंगाल कब हुआ था? 1905 में। जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 1919 में। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, कॉपरेट ही मत करो, गांधी जी ने चलाया था 1920 में, जलियांवाला बाग के बाद। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आया था 1929 में, ठीक है। क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन चला 1942 में और इंडिया हो गया फ्री 1947 में। इंडिया के फ्री होते ही ये चैप्टर हो गया हमारा फिनिश। और अगर आप लोगों को चैप्टर अच्छे से समझ आ गया हो भाई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, बड़ी मेहनत लगी है मुझे सारे क्वेश्चन आंसर्स आप लोगों के लिए तैयार करने में। आपको बड़ी कम सी मेहनत लगेगी एक लाइक पर क्लिक करने में। चलो लाइक करो या मत करो बच्चों, इसे शेयर ज़रूर कर देना बिकॉज़ बहुत सारे बच्चों की आप एक, आपके एक क्लिक से ना पता नहीं कितने सारे बच्चों की हेल्प हो जाएगी, उन्हें बने बनाए क्वेश्चन पहुंच जाएंगे, ठीक है। सो इतना सा तो आप भी कर ही सकते हैं कि अपने दोस्तों तक ये वीडियो पहुंचा दें। और अगर कुछ भी अच्छा लगता है तो फिर कमेंट बॉक्स में बताना, नहीं अच्छा लग रहा है तो भी कमेंट बॉक्स में बता देना। और देखते हैं फिर आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.